हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। नवदीप सर की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो देखिए प्यारे बच्चों, अपने जो चल रहा था QUESTION BANK जो राजस्थान बोर्ड की तरफ से आपको प्रोवाइड करवाया गया है, लेकिन वो हिंदी में था, इंग्लिश मीडियम में मैं इसको ट्रांसलेट करके आपको करवा रहा हूँ। तो आज अपने इसका पार्ट नंबर सेकंड यानी दो नंबर पार्ट करने जा रहे हैं। फर्स्ट पार्ट प्रीवियस वीडियो में अपने कंप्लीट कर लिया था, अब सेकंड पार्ट इस वीडियो में करेंगे। और इसमें जो क्वेश्चन करेंगे अपने, वो क्वेश्चन आपके होंगे पंद्रह सॉरी सोलह से लेके और तीस नंबर तक, क्योंकि एक से लेके पंद्रह क्वेश्चन अपने कर लिए थे। अब ये क्वेश्चंस हैं, ये आपके वेरी करते रहेंगे, मतलब कि कई वीडियो में मैं आपको बीस क्वेश्चन करवाऊंगा, कईयों में पंद्रह। तो वो डिपेंड करेगा कि आपके क्वेश्चन कितने के लेंथी हैं, कितने के न्यूमेरिकल हैं, कितने के थ्योरेटिकल हैं। थ्योरेटिकल है तो ज़्यादा हो सकते हैं, न्यूमेरिकल है तो क्वेश्चन थोड़े कम हुआ करेंगे, ठीक है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो एक नई एनर्जी के साथ। तो देखिए प्यारे बच्चों <clears throat> क्या है कि सबसे पहले क्वेश्चन नंबर आता है सोलह। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में देखो क्या है कि in some region where electric field intensity E is zero, the electric potential varies with distance according to, यानी वो वाला पॉइंट जहां पे ई की वैल्यू जीरो है, वी यानी पोटेंशियल की वैल्यू वहां पर क्या होगी। कोई भी पॉइंट हो सकता है वो, ठीक है ना ही आपको कोई ऑब्जेक्ट दिया है भी, मान लो आपको कह दें भी कोई चार्ज पड़ा हुआ है या स्फीयर पड़ा हुआ है, कुछ भी नहीं दिया हुआ। तो अब देखो आपको पता है एक रिलेशन आपने पढ़ा था E is equal to minus D V upon D R, ठीक है। ये पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड में रिलेशन होता है। अब E की वैल्यू जीरो दी है, मतलब D V upon D R की वैल्यू जीरो, इस नेगेटिव को जीरो के अपॉन में भेज दो तो मतलब आपके पास D V upon D R किसके इक्वल आ जाएगा, जीरो के इक्वल आ जाएगा। तो जीरो के इक्वल आने का मतलब एक डिफरेंशिएशन आपका जीरो के इक्वल आ रहा है, मतलब जिसका डिफरेंशिएशन कर रहे हो, मतलब किसका कर रहे हो आप, v का डिफरेंशिएशन कर रहे हो, वो एक कांस्टेंट टर्म है, क्योंकि कांस्टेंट टर्म का ही डिफरेंशिएशन हमेशा क्या होता है, जीरो के इक्वल आता है, ठीक है। फिर उसके बाद देखो क्या आता है, ऊपर वाले का आंसर हो जाएगा सी जीरो, ठीक है। सत्रहवां क्वेश्चन कि एक unit charge is moved in a circular path of radius small r having a point charge Q at the centre, यानी कि एक क्या है कि एक यूनिट चार्ज है वो एक सर्कल के अराउंड मूव कर रहा है और यहाँ पर इसके सर्कल के सेंटर पर क्या पड़ा हुआ है, एक पॉइंट चार्ज क्यू पड़ा हुआ है। तो then work done in complete rotation is, तो यहाँ पर कि मान लो यहाँ पर एक यूनिट चार्ज है और वो यूनिट चार्ज यहाँ पर मूव कर रहा है, तो वो यूनिट चार्ज द्वारा वर्क डन कितना होगा। तो वर्क डन देखो, अब इसने एक कंप्लीट सर्कुलर पाथ में कर रहा है तो एक रोटेशन में जो वर्क डन होगा, तो वो रोटेशन में वर्क डन क्या होगा कि यहाँ पर जब फर्स्ट और लास्ट पॉइंट एक ही है तो वर्क डन वहां पर क्या होता है, जीरो होता है। लेकिन यहाँ पर तो इलेक्ट्रिक फील्ड की बात है, W is equal to Q V, तो आप अब यहाँ पर W क्या है, क्यू तो आपका जीरो नहीं है, लेकिन वी की वैल्यू यहाँ पर जीरो होगी, क्योंकि पोटेंशियल के लिए दो पॉइंट चाहिए। उन दो पॉइंट पर डिफरेंट डिफरेंट पोटेंशियल होने पर जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो अपना क्या आ जाएगा, यहाँ पर कुछ की कुछ वैल्यू आ जाएगी। लेकिन जब पॉइंट ये एक है कि मान लो इस पॉइंट का पोटेंशियल 5 वोल्ट है, तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, ये वाला पाँच माइनस पाँच, वही फर्स्ट पॉइंट है वही लास्ट पॉइंट है, तो क्या हो जाएगा जीरो। तो W क्या हो जाएगा यहाँ पर, V की वैल्यू जीरो होने पर W की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। फिर क्वेश्चन नंबर आता है 18 कि the electric potential at the surface of a charge spherical hollow conductor of radius 2 metre is 500 volt. ठीक है कि किसी आ, कोई स्फेरिकल होलो कंडक्टर है, उसके रेडियस है वो 2 मीटर है और जो उसकी सरफेस पर पोटेंशियल है वो 500 वोल्ट है। Then potential at a distance 1.5 metre from centre is, तो इसके सेंटर से 1.5 मीटर डिस्टेंस पर पोटेंशियल की वैल्यू कितनी हो जाएगी। अब देखो ये तो है 2 मीटर, तो अब 2 मीटर इसकी रेडियस है, मतलब कि 1.5 मीटर वाला पॉइंट यहाँ इसके इनसाइड होगा। तो अब देखो जो सरफेस का पोटेंशियल है वो 500 वोल्ट है और होलो कंडक्टिंग स्फीयर है। तो अब देखो होलो स्फीयर के लिए जितना सरफेस पे होता है पोटेंशियल उतना ही उसके इनसाइड क्या होता है, किसी पॉइंट पे पोटेंशियल होता है, क्योंकि पोटेंशियल में अपने इनफाइनाइट से चार्ज को लाते हैं पकड़ के, तो इनफाइनाइट से चार्ज को यहाँ तक लाने में तो वर्क डन करना पड़ेगा क्योंकि इसकी सरफेस पर चार्ज है, लेकिन अंदर कोई चार्ज नहीं होने के कारण अंदर एक्स्ट्रा वर्क डन नहीं करना पड़ेगा, मतलब सरफेस वाला वर्क डन करना पड़ेगा। तो जो पोटेंशियल की वैल्यू आएगी वो यहाँ पर सरफेस वाली यानी 500 वोल्ट, इसका क्या आ जाएगा आंसर, डी आंसर आ जाएगा। ठीक है, फिर, फिर उसके बाद आता है 19 क्वेश्चन, जो कि काफ़ी यानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है और थोड़ा बड़ा क्वेश्चन भी है। देखो क्या है कि 1000 tiny water droplets each of radius small r and charge q combine to form a big drop, यानी कि हजार जो वाटर ड्रॉपलेट्स है, छोटी छोटी ड्रॉप्स है वाटर की, उनकी हर एक की रेडियस स्मॉल are और चार्ज क्यू है। ठीक है, अब उनको मिला के अपने एक बड़ी ड्रॉप बनाते हैं। Then electric potential of the bigger drop as compare to tiny droplet increased by a factor of. तो अब क्या होगा, ये कह रहा है कि जो बड़ी ड्रॉप है उसका जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है वह छोटी ड्रॉप का इलेक्ट्रिक पोटेंशियल से कितने टाइम्स इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, तो अब देखो इसको कैसे करेंगे। तो ऐसा क्वेश्चन जब भी आपको आए जहां पर कोई छोटे ऑब्जेक्ट बड़ा ऑब्जेक्ट बना रहे हो तो वहां एक चीज कांस्टेंट रहती है और वो है वॉल्यूम। तो आपको जो four by three pi capital R cube, capital R cube यानी कैपिटल आर रेडियस मैं मान रहा हूं यहाँ पर किसकी, जो आपके पास बड़ी ड्रॉपलेट है, ठीक है, बड़ी ड्रॉप है, और छोटी का 1000 तो वो उनकी नंबर ऑफ ड्रॉप है, और four by three pi small r cube.
pi small r cube. तो फोर बाई थ्री पाई से four by three pi cancel. तो जब इसको सॉल्व करेंगे capital R cube is equal to one thousand small r cube, तो कैपिटल आर जो आ जाएगा वो टेन स्मॉल are के इक्वल आ जाएगा। मतलब कि जो छोटी ड्रॉपलेट के टेन टाइम्स क्या है, बड़ी ड्रॉपलेट की रेडियस है। तो रेडियस में रिलेशन निकाल लिया आपने, और हमेशा रेडियस के लिए जब आप कंपटीशन में पढ़ोगे ये वाला क्वेश्चन ऐसे करोगे तो वो आपको डायरेक्ट यहाँ पर याद करवाएँगे कि आपको जब भी आ जाए, पहली बात तो जो ये नंबर दिया होगा आपको ड्रॉपलेट्स का, ये एक परफेक्ट क्यूब होगा, क्योंकि उसका क्यूब रूट जब आप निकालोगे तो उसका आंसर आएगा। और यहाँ 64 आ जा, आ सकता है, 125 आ सकता है, ठीक है। इसी तरीके से आपके पास 216 आ सकता है, 343 आ सकता है, इस तरीके से आ सकते हैं। तो आपके पास रेडियस, सबसे पहले रेडियस में रिलेशन निकाल लिया आपने। अब आपको कहा है कि उनका पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है वो कितने टाइम्स इंक्रीज होगा। तो अब अगर मैं बात करूँ बड़ी ड्रॉप की, तो बड़ी ड्रॉप का पोटेंशियल मैं मान लेता हूँ यहाँ पर के क्यू, के क्यू और अपॉन में यहाँ पर क्या आ जाएगा आपके पास आर स्क्वायर। अब एक चीज मैंने यहाँ पर गलत लिखी है, वो चीज गलत क्या लिखी है वो बताओ आप। वो लिखा है ये वाला चार्ज, क्योंकि देखो law of conservation of charge कहता है कि जो चार्ज है वो क्या है, अगर मान लो टोटल चार्ज आपको निकालना हो, बहुत सारे चार्ज पड़े हो, तो वो सारे चार्जेस का आप क्या करो, एल्जेब्रिक सम कर दो, वो आपके पास टोटल चार्ज आ जाएगा। तो अब यहाँ पर जो बड़ी ड्रॉपलेट है उसका जो टोटल चार्ज है उस पर वो 1000 क्यू के इक्वल आना चाहिए, ठीक है। और <clears throat> यहाँ पर कैपिटल आर की जगह अपने स्मॉल are की फॉर्म में लिखे तो टेन आर स्क्वायर आ जाएगा। तो अब अगर इसको सॉल्व करेंगे आगे तो ये आ जाएगा टेन के क्यू अपॉन में आर स्क्वायर, और ये के Q upon R square ये छोटी ड्रॉपलेट का क्या है, पोटेंशियल है। तो V one is equal to ten V two आ जाएगा, मतलब टेन टाइम्स इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। <coughs> तो ये क्या है आपके पास पोटेंशियल की वैल्यू है। अब नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, तो उसमें क्या है कि the correct relation for the capacitance of a parallel plate capacitor is, ठीक है, यहाँ पर पैरेलल प्लेट कैपेसिटर नहीं आना था, ये चीज मैंने गलत लिख दी, इसको तो सॉरी मैं सही करके आपको डाल दूँगा। यहाँ पर पैरेलल प्लेट कैपेसिटर ना आके यहाँ पर आना था आपके पास स्फेरिकल कंडक्टर इज, ठीक है ना, स्फेरिकल कंडक्टर यहाँ पर ये, ये गलत है, <coughs> इसको काट देना आप, स्फेरिकल कंडक्टर। तो स्फेरिकल कंडक्टर की जो कैपेसिटेंस होती है वो C is equal to four pi epsilon naught R होती है, कैपिटल आर। तो C is proportional to यहाँ पर क्या आ जाएगा, कैपिटल आर के इक्वल आ जाएगा, मतलब पहला जो आंसर आपका ये यहाँ पर सही करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर आता है 21, तो इसमें क्या है कि the radii of two spherical conductors are in ratio one ratio two the ratio of their capacitances is, यानी कि दो आपके पास स्फेरिकल कंडक्टर है, उनका रेशियो है जो आ, क्या है रेडियाई, मतलब उनकी रेडियस का जो रेशियो है वो आपके पास वन रेशियो टू है। तो ये कह रहा है कैपेसिटेंस का रेशियो क्या हो जाएगा। तो अब देखो यहाँ पर कैपेसिटेंस क्या होती है, आप कैपेसिटेंस लिख लो C one upon C two, ठीक है? तो C one upon C two निकालोगे तो four pi epsilon naught R one और दूसरे की आ जाएगी four pi epsilon naught R two, ये आ जाएगी। ठीक है, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट से four pi epsilon naught cancel. तो यहाँ से ये वाला रिजल्ट आपको हमेशा याद रखना है कि स्फेरिकल कंडक्टर के लिए जो कैपेसिटेंस का रेशियो होता है वो उनकी रेडियस के रेशियो के इक्वली होता है। तो यहाँ पर रेडियस का रेशियो दिया हुआ है तो कैपेसिटेंस का रेशियो ये वाला सी आंसर आपका हो जाएगा वन रेशियो टू। ठीक है ना, आगे वाले ये 22 क्वेश्चन में भी यही कंसेप्ट लगेगा। देखो कैसे कि eight droplet of mercury of equal radii and each possessing the same charge combine to form a big drop. The capacitance of big drop as compared to the each small drop. अब देखो ऊपर आपने पोटेंशियल की वैल्यू निकाली थी 1000 ड्रॉप्स थी। अब यहाँ पर आपको 8 ड्रॉप्स दिए और उसके लिए आपको <coughs> कैपेसिटेंस का रेशियो निकालना है। सबसे पहली बात जो ड्रॉप होती है उसकी शेप होती है वो स्फेरिकल होती है, ठीक है ना, छोटी ड्रॉप होती है स्फेरिकल होती है। तो अब यहाँ पर आप रेडियस निकालोगे तो यहाँ एट ड्रॉप्स दिए हैं, तो अब जो बड़ी ड्रॉप की रेडियस है वो छोटी की टू आर टाइम्स आ जाएगी, क्योंकि वहाँ पर वन थाउजेंड थी तो टेन आर आई थी, अगर मान लो वन ट्वेंटी फाइव होती तो फाइव आर आ जाती यहाँ पर, ठीक है। तो रेडियस का रेशियो आप निकाल सकते हो दोनों का वॉल्यूम को इक्वल करके, तो ये यहाँ पर रेडियस का रेशियो आ जाएगा। तो अब रेडियस का रेशियो यहाँ पर अगर मैं capital R upon small R करूँ तो टू रे टू और, और यानी अपॉन में वन या टू रेशियो वन आ रहा है यहाँ पर, ठीक है, यानी टू टाइम्स जो है रेडियस क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। तो अब जो ये बड़ी ड्रॉप है इसकी जो कैपेसिटेंस है और कैपेसिटेंस का रेशियो है वो इस रेडियस के रेशियो के इक्वल आएगा, अभी ऊपर आपने पढ़ा है, ठीक है। स्फेरिकल कंडक्टर के लिए जो कैपेसिटेंस का रेशियो होता है वो उनकी रेडियस के रेशियो के इक्वल, तो मतलब यहाँ पर टू टाइम्स इसकी क्या आ जाएगी, कैपेसिटेंस आ जाएगी, मतलब ए इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा बच्चों टू टाइम्स, ठीक है। अब फिर क्वेश्चन नंबर आता है ट्वेंटी थ्री। तो 23 नंबर क्वेश्चन में क्या है कि on giving a charge capital Q to a capacitor its stored energy is W, on doubling the charge stored energy will be, ठीक है भाई। अगर अपने क्या करें कि किसी कैपेसिटर को क्यू चार्ज दें तो उसमें जो स्टोर्ड एनर्जी है वो W है। तो अब देखो W is equal to यहाँ पर हाफ क्यू वी है, हाफ क्यू वी होता है, ठीक है। तो अब ये कह रहा है कि जब अपने क्या कर दें, चार्ज को डबल कर दें, यहाँ पर क्यू को अपने क्या कर दें, टू क्यू कर दें, इन टू में टू क्यू और इन टू में पोटेंशियल अपना वी है, तो टू क्यू करेंगे तो ये कह रहा है कि ये डब्लू कितना हो जाएगा, तो अब ये टू टाइम्स हो जाएगा ऑटोमेटिक से, क्योंकि ये टू यहाँ पर एक्स्ट्रा आ गया तो ये टू टाइम्स हो जाएगा। अब कई बच्चे सोचेंगे सर यहाँ पर Q square upon two C formula नहीं लगा सकते अपने, तो यहाँ पर तो फोर टाइम्स आ जाएगा, क्यू को जब दो टू टाइम्स इंक्रीज करोगे तो यहाँ पर कैपेसिटेंस भी बच्चों चेंज हो जाएगी, जब आप चार्ज को डबल करोगे तो कैपेसिटेंस भी चेंज हो जाएगी। <coughs> तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपके पास, जो ये एनर्जी है वो क्या आ जाएगी, टू टाइम्स यहाँ पर आ जाएगी। अब क्वेश्चन नंबर आता है ट्वेंटी फोर, तो इसमें क्या है, ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा नया क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो नया क्वेश्चन है, इसको थोड़ा यानी ध्यान से आपको करना है।
तो अब देखो from the given figure the capacitance between P and Q, ये P एंड Q है, इसके बिटवीन आपको तीन कैपेसिटर है, वन म्यू फैरेड, ये भी वन म्यू फैरेड, ये भी वन म्यू फैरेड, और ये जो आपके पास एक वायर यहाँ पर आपने डायरेक्ट कनेक्ट कर दी और एक वायर यहाँ पर डायरेक्ट कनेक्ट कर दी। तो अब यहाँ पर फर्क क्या पड़ गया, तो देखने में तो ऐसे लग रहा है बहुत से, ये क्वेश्चन वैसे मैंने पूछा भी था जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें, तो बहुत सारे बच्चों ने गलत आंसर दिया, तो उन्होंने डायरेक्ट इसको सीरीज कॉम्बिनेशन में करके और सीरीज कॉम्बिनेशन से आंसर निकाल दिया था, ठीक है ना। जो सीरीज कॉम्बिनेशन में one mu farad, one mu farad, one mu farad लगा हुआ है, तो ये कहते हैं कि sir one by three mu farad इसका आंसर आ जाएगा, लेकिन वो आंसर गलत था। अब देखो गलत कैसे था। सबसे पहली चीज है कि ये वायर लगाने से यहाँ पर क्या फर्क पड़ेगा, इसका मतलब क्या है वायर लगाने का। तो अगर मैं इस पॉइंट को मान लेता हूं यहाँ पर, ये जो वाला पॉइंट P है, इसको आपने वायर से कनेक्ट कर दिया इसके साथ, मान लो यहाँ पर आपके पास चार्ज पड़ा है फोर क्यू, ठीक है, और यहाँ पर आपके पास चार्ज पड़ा है minus two Q, minus two Q charge पड़ा है। अब आपने इसको क्या कर दिया, यहाँ पर कनेक्ट कर दिया, तो अब वायर के थ्रू कनेक्ट कर दिया, तो अब क्या होगा कि ये वाले यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है तो ये वाला चार्ज इधर आ जाएगा, मतलब कि माइनस नेगेटिव चार्ज इधर आ जाएगा, और यहाँ पर इसको क्या कर देगा कि उतने टाइम तक क्या करेगा, उतना टाइम तक इधर आएगा जब तक इन दोनों के चार्ज क्या ना हो जाए, सेम ना हो जाए, ठीक है ना। फोर क्यू और माइनस टू क्यू है, तो सबसे पहले ये माइनस टू क्यू इधर आ जाएगा, तो ये अब क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद ये वाला टू क्यू, टू क्यू रह जाएगा और ये वाला जीरो रह जाएगा। फिर क्या है, यहाँ पर और थोड़ा चार्ज इधर आएगा और ये वन क्यू हो जाएगा और ये भी वन क्यू, मतलब दोनों पर सेम चार्ज हो जाएंगे। तो एक वायर से कनेक्ट करने पर अगर दो पॉइंट को वायर से कनेक्ट करें, चार्ज फ्लो होके दोनों का चार्ज सेम हो जाता है एक तो, और अगर चार्ज सेम हो गया तो पोटेंशियल भी वहां पर क्या हो जाएगा बच्चों, सेम हो जाएगा दो पॉइंट्स का। तो आपको यही चीज यहाँ पर याद रखनी है कि यहाँ पर अगर ये मान लो ये पी पॉइंट है आपका, तो ये वाला पॉइंट भी आपका पी पॉइंट की तरह वर्क करेगा, और अगर ये क्यू पॉइंट है तो ये वाला पॉइंट भी आपका क्यू पॉइंट की तरह वर्क करेगा, क्योंकि ये वाले जो पॉइंट हैं ये डायरेक्टली कनेक्टेड है एक दूसरे से, तो मतलब इनका पोटेंशियल सेम है। तो अब अपने मान सकते हैं कि ये वाला जो कैपेसिटर है इधर वाला, मान लो पहला कैपेसिटर है, पहले कैपेसिटर का एक एंड तो आपका पी के साथ लगा हुआ है, ठीक है, और दूसरा एंड यहाँ पर ये क्यू पॉइंट के साथ लगा हुआ है, तो P और इधर क्या आ जाएगा, क्यू पॉइंट आ जाएगा। अब दूसरे कैपेसिटर की बात करें तो दूसरे कैपेसिटर का पहला पॉइंट Q के साथ है और दूसरा पॉइंट यहाँ पर इस P पॉइंट के साथ है, तो दूसरा कैपेसिटर भी इस तरीके से लगा हुआ है।
ठीक है, ऐसे लगा हुआ है। और तीसरा कैपेसिटर देखो, तीसरे कैपेसिटर का ये वाला पॉइंट फर्स्ट पॉइंट पी के साथ और दूसरा पॉइंट क्यू के साथ, तो तीसरा कैपेसिटर भी इस तरीके से, तो मतलब जो अपने को सीरीज में दिख रहे थे अब वो पैरेलल में दिखने लग गए हैं। तो ये बहुत ही मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जामिनेशन के लिहाज से और कंपटीशन के लिहाज से भी। तो तीन कैपेसिटर जो क्या है पैरेलल कॉम्बिनेशन में लगे हुए हैं, तो उनकी जो कैपेसिटेंस होगी इक्विवेलेंट वो थ्री म्यू फैरेड के इक्वल आ जाएगी बच्चों। तो आंसर इसका थ्री म्यू फैरेड आ जाएगा, ठीक है। आगे भी एक क्वेश्चन आएगा बिल्कुल इसी तरीके से, वो रेजिस्टेंस का आएगा, तो वहाँ मैं डायरेक्ट करवाऊंगा आपको। तो देखो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, cell of E M F 2.1 volt gives a current of 2.1 ampere, ठीक है, sorry 0.2 ampere. The current passes through a 10 ohm resistance, internal resistance of the cell will be, यानी कि आपको ईएमएफ दिया हुआ है सेल का, तो ईएमएफ अपने लिख लेते हैं, E is equal to 2.1 volt है यहाँ पर, और करंट आपको I की वैल्यू दी है 0.2 एम्पियर यहाँ पर गिवन है, ठीक है, और कैपिटल R की वैल्यू यहाँ पर दी है 10 ओम। तो मैं अगर यहाँ पर V की वैल्यू निकालना चाहूँ, जो टर्मिनल टर्मिनल वोल्टेज होती है, V is equal to I R होता है, तो I की वैल्यू 0.2 और R की वैल्यू यहाँ पर है 10, तो मतलब कि आपके पास 2 वोल्ट आ जाएगी। अब आपको इंटरनल रेजिस्टेंस निकालना है, तो इंटरनल रेजिस्टेंस का जो फॉर्मूला है सेल के लिए E माइनस वी अपॉन में I, ठीक है, तो E माइनस वी यहाँ पर E की वैल्यू 2.1 और ये V की वैल्यू 2, तो 0.1 आ जाएगा ऊपर तो, और नीचे 0.2 आ जाएगा करंट की वैल्यू, तो वन अपॉन टू मतलब 0.5 ओम यहाँ पर क्या आ जाएगा आंसर, मतलब बी आपका आंसर आ जाएगा 25 का, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर आता है 26, तो 26 में क्या है कि when a wire connected to a battery gets heated then which of the following quantity will not change. <coughs> कि जब वायर क्या हो जाती है, एक वायर हीट हो जाती है, गर्म हो जाती है, तो निम्न में से कौन सी क्वांटिटी है वो चेंज नहीं होती है, ठीक है, विल नॉट चेंज, जो नहीं होती है चेंज। तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी टेम्परेचर से चेंज होती है, जब वायर गर्म होगी तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी चेंज होगी, तो ये आंसर नहीं होगा। रजिस्टिविटी भी चेंज होती है टेम्परेचर से, ये भी आंसर नहीं होगा। रेजिस्टेंस भी चेंज होता है, ये भी आंसर नहीं होगा। तो आंसर क्या आएगा, नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स। जो नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो चेंज नहीं होते हैं, उनका जो डेंसिटी है, मतलब कि number of free electrons per unit volume है, वो क्या है, वो चेंज नहीं होती। यहाँ पर पर यूनिट वॉल्यूम भी वैसे आना चाहिए था, लेकिन नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन जब आपको दिया है तब भी आपको सही आंसर इसी को मानना है बच्चों, ठीक है। फिर उसके बाद आता है 27 नंबर क्वेश्चन। तो क्या है इसमें देखो, the voltage current graph of a conductor at two different temperatures are shown in the figure. Voltage current graph आपको शो किया हुआ है फिगर में। If the resistance corresponding to these temperatures are R one and R two, then which of the following statement is true. कि यहाँ पर आपको एक ग्राफ दिया हुआ है, दो टेम्परेचर दिए हुए हैं टी वन और टी टू, ये टी वन है और ये टी टू है, आई और वी के बीच ग्राफ है, ठीक है। थोड़ा सा ग्राफ इन्होंने चेंज कर दिया यहाँ पर। वैसे जो जनरल ग्राफ होता है ना वो वी और आई के बीच होता है यहाँ पर ऐसे, ठीक है। और जो यहाँ पर रेजिस्टेंस आप निकालते हो वो R is equal to V upon I होता है, और वो V upon I इस ग्राफ की जो टेंजेंट है मतलब टेन थीटा है, मान लो यहाँ पर आपका जो ग्राफ आ रहा है वी और आई, ये थीटा एंगल यहाँ पर बन रहा है तो वो टेन थीटा के इक्वल होता है जो आर जो होता है। लेकिन वो तब होता है जब आपका वी वाई एक्सिस पर है और आई एक्स एक्सिस पर है। अब इन्होंने उल्टा कर दिया यहाँ पर और कह रहा है कि R1 और R2 इस T1 temperature पे R1 resistance है T2 पे R2 resistance है, तो क्या T1 और T2 equal होंगे? T1 greater than होगा, लेस देन होगा या नन ऑफ the above होगा? भी दोनों टेम्परेचर में क्या है? तो आपको एक चीज हमेशा याद रखनी है कि जो कंडक्टर होता है, कंडक्टर के लिए टेम्परेचर इंक्रीज करने पर जो रेजिस्टेंस है वो क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, ठीक है ना। रेजिस्टेंस क्या हो जाता है यहाँ पर, इंक्रीज हो जाता है बच्चों। तो रेजिस्टेंस इंक्रीज हो गया जब यहाँ पर, <coughs> तो एक चीज आप ये याद रखो, टेम्परेचर इंक्रीज करने पर रेजिस्टेंस इंक्रीज होगा। लेकिन यहाँ पर रेजिस्टेंस क्या है आपके पास कि अगर मैं इस ग्राफ की बात करूँ तो R is equal to V upon I आ रहा है, ठीक है। लेकिन वो V upon I यहाँ पर जब आप इसको निकालते हो, ये I है ये V है, तो यहाँ पर कोट थीटा के इक्वल आ रहा है, या इसको मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन टेन थीटा के इक्वल आ रहा है, ठीक है, वन अपॉन टेन थीटा के इक्वल आ रहा है। तो R is equal to one upon tan theta के इक्वल आ रहा है। अब मैं देखो यहाँ पर एंगल मान रहा हूँ कि इस टी वन टेम्परेचर के लिए एंगल थीटा वन है और इस टी टू टेम्परेचर के लिए एंगल थीटा टू है। और टेन की वैल्यू आप देखो जीरो से लेके जब 90 डिग्री तक जाती है तो जीरो पर तो जीरो होती है और 90 डिग्री पर इनफाइनाइट होती है। मतलब जैसे जैसे टेन के लिए एंगल इंक्रीज होता है जो उसकी वैल्यू है वो भी इंक्रीज होने लग जाती है। तो अब देखो एंगल बड़ा किसके लिए है, एंगल बड़ा है ऊपर वाले के लिए थीटा वन और नीचे वाले के लिए एंगल थीटा टू क्या है, छोटा है। तो थीटा वन है <coughs> वो आपके पास क्या है, थीटा टू से बड़ा है। तो अगर मैं टेन थीटा वन निकालूं यहाँ पर तो वो टेन थीटा वन यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, टेन थीटा टू से बड़ा हो जाएगा, क्योंकि जब एंगल बड़ा है तो टेन की वैल्यू भी उसके लिए बड़ी होगी। लेकिन अगर मैं इसका रिवर्स कर देता हूँ, one upon tan theta one कर देता हूँ और यहाँ पर one upon tan theta two कर देता हूँ, यहाँ पर one upon tan theta two, तो अब जो बीच वाला सिंबल है ये ये उल्टा हो जाता है। अब आप कहोगे कि सर कैसे, कि देखो three is greater than two होता है, लेकिन अगर मैं वन बाई थ्री कर दूं तो ये less than one by two होगा, क्योंकि देखो वन बाई थ्री होता है पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है, और वन बाई टू होता है पॉइंट फाइव जीरो। तो अब देखो ऑटोमेटिक से बड़ा हो गया ना, मतलब रेसिप्रोकल लेने पर, उल्टा लेने पर जो वैल्यू है वो, सॉरी सिंबल है वो ग्रेटर देन से लेस देन वाला हो जाता है। तो मतलब कि यहाँ पर जो आपका रेजिस्टेंस आर वन है वो are to के कंपैरिजन में छोटा है, तो मतलब जो यहाँ पर टेम्परेचर टी वन है वो टी टू के कंपैरिजन में क्या है, कम है। तो जो यहाँ पर क्या आ जाएगी इसकी value T one less than क्या आ जाएगी, टी टू आ जाएगी, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 28, तो 28 नंबर क्वेश्चन में आप मुझे बता सकते हो, बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन आ गया, तीन रेजिस्टेंस है, बिल्कुल सारी चीज वही है। यहाँ पर बस पॉइंट के इन्होंने नाम चेंज कर दिए, लेकिन जो ए और बी पॉइंट का पोटेंशियल है वो सेम है, मतलब इसको आप ए ही लिख सकते हो और इसको <coughs> सॉरी हाँ ए यहाँ पर कनेक्टेड है। <coughs> यहाँ पर ये ए है और ये वाला पॉइंट आप सी ले सकते हो, ठीक है ना? जो बी है वो सी ले सकते हो और डी को आप ए ले सकते हो। तो ये जो तीन रेजिस्टेंस है ये फिर से आपके पैरेलल में आएँगे और पैरेलल में तीन रेजिस्टेंस होने पर जो आपके पास वैल्यू आ जाएगी तो वो वैल्यू आपके पास क्या आएगी बच्चों? One upon ten, one upon ten, one upon ten. तो सॉरी ये वाला जो क्वेश्चन है टेन ओम नहीं है यहाँ पर यहाँ पर वन ओम होना चाहिए, ठीक है ना? तो वन ओम होना चाहिए, वन अपॉन टेन करोगे तो टेन बाई थ्री वैसे आंसर आएगा इसका, तो टेन बाई थ्री आना चाहिए वैसे तो आंसर, लेकिन <coughs> क्योंकि यहाँ पर ये तीनों किसमें आ जाएँगे, पैरेलल में आ जाएँगे, तो टेन बाई थ्री इसमें नहीं है, ये वन बाई थ्री की जगह टेन बाई थ्री होना चाहिए था, ठीक है ना। ये शायद प्रिंटिंग मिस्टेक होगी, मैं इसको सही कर दूँगा। यहाँ पर दो मिस्टेक्स हो गई आज का जो ये है, और क्योंकि मैं टाइप करके ये पेपर बनाता हूँ, ये वाले जो क्वेश्चन है बनाता हूँ, इस कारण थोड़ी कई बार प्रिंटिंग मिस्टेक रह जाती है, क्योंकि फिजिक्स में टाइपिंग करना आप देख लो, मैं पावर पूर लगाना सारा कुछ ये खुद टाइप करके बनाता हूँ, ठीक है ना, उसमें कई बार गलती हो जाती है, उसके लिए मैं सॉरी कह देता हूँ आप लोगों को। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है 29 कि from which of the following relations the drift velocity VD and electric field E obeys Ohm's law. We electric field E और वीडी में रिलेशन क्या होता है, तो VD is proportional to क्या होता है ई, क्योंकि वीडी का अगर फॉर्मूला आपके याद हो तो ई ई इंटू टो और अपॉन में क्या आ जाता है, एम आ जाता है। ये drift velocity sorry drift velocity का फॉर्मूला है। तो जब यहाँ से रिलेशन निकालेंगे तो आपका ई के प्रोपोर्शनल आएगा। फिर क्वेश्चन नंबर आता है थर्टी कि Kirchhoff's first law and second law based on, Kirchhoff के फर्स्ट और सेकंड लॉ किस पे बेस्ड हैं? तो देखो फर्स्ट लॉ आपका करंट वाला था कि यहाँ पर अगर मान लो एक पॉइंट पर तीन चार करंट ऐसे आते हैं, मान लो इधर से आपका पाँच एम्पियर आ रहा है, इधर से आपका दो एम्पियर आ रहा है, तो इधर तीन जाए जाएगा, इधर चार जाएगा, मतलब कि आने वाले करंट और जाने वाले करंट का जो सम है वो क्या आता है, इक्वल आता है। तो फर्स्ट लॉ था वो करंट को बताता है और करंट किससे रिलेटेड होता है, चार्ज से, तो law of conservation of charge को बताता है। और सेकंड लॉ आपका क्या था, एनर्जी से रिलेटेड था। वैसे तो पोटेंशियल डिफरेंस अपने लेते हैं इसमें, और पोटेंशियल डिफरेंस आपका एनर्जी से रिलेटेड होता है। तो पहला आंसर आ जाएगा law of conservation of charge and energy, क्योंकि करंट और एनर्जी तो हो ही नहीं सकता, ठीक है, मास और चार्ज भी नहीं हो सकता और नन ऑफ द अबव, तो, तो चार्ज एंड एनर्जी। देखो करंट यहाँ पर नहीं ले सकते क्योंकि करंट अलग से कोई चीज नहीं होती, चार्ज होता है, law of conservation of charge लगता है यहाँ, यहाँ पर, ठीक है ना, चार्ज से ही करंट बनता है, तो अपने चार्ज यहाँ पर लेंगे। तो ये आपके बच्चों थर्टी क्वेश्चन थे। अब जो नेक्स्ट वीडियो उसमें आपको बीस क्वेश्चन करवाऊंगा क्योंकि वो थोड़ी थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। तो इस कारण जो आज की वीडियो है इसमें इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day प्यारे बच्चों।